नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में अगर हमें रजिस्ट्रेशन करवाना है तो रजिस्ट्रेशन से पहले हम प्रक्रिया कैसे स्टार्ट करें, हमारा लॉगिन कैसे होगा। आपको गूगल पर टाइप करना है उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल और उसके बाद सर्च पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये सभी रिजल्ट्स आएँगे। नीचे आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन पंजीकरण, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। और ये रही दोस्तों वेबसाइट उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल की, इसे आप डायरेक्ट भी खोल सकते हैं। ये रहा दोस्तों वेबसाइट का एड्रेस। क्योंकि हम नए हैं और पहली बार इस पर रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, आप यहाँ पर ऑप्शन देख पाएँगे न्यू टू पोर्टल। आप पोर्टल पर नए हैं, रजिस्टर here, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर क्लिक करना है या प्रेस करना है और आपको सैल्यूटेशन चूज करना है, मिस्टर, मिसेस, डॉक्टर या फिर इनमें से जो भी ऑप्शन है आप चूज कर सकते हैं। सैल्यूटेशन चूज करने के बाद आपको यहाँ पर अपना प्रथम नाम लिखना है, फर्स्ट नेम हम कह सकते हैं, मिडिल नेम और लास्ट नेम यहाँ पर लिखना है। मेल आईडी की आपको एंट्री करनी है और मोबाइल नंबर की यहाँ पर एंट्री करनी है। याद रखें मोबाइल नंबर वही हो जो परमानेंट हो। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड क्रिएट करना है दोस्तों और उसी पासवर्ड की यहाँ पर आपको दोबारा री एंट्री करनी है। ये सभी जानकारी भरने के बाद आपके स्क्रीन पर जो कैप्चा दिखाई दिया गया है आपको उसके अनुसार यहाँ पर एंट्री करनी है और रजिस्टर पर क्लिक करना है। आपको मैसेज दिखाई देगा ओटीपी सेंड। आपके द्वारा जो मोबाइल नंबर दिया गया है वहां पर आपको ओटीपी प्राप्त होगा। आपको ओके पे क्लिक करना है। आपके द्वारा प्राप्त किए गए ओटीपी की यहाँ पर एंट्री करनी है और सत्यापित पर क्लिक करना है और आपको मैसेज प्राप्त होगा ओटीपी वेरीफाइड, ओटीपी सत्यापित। आपको ओके पे क्लिक करना है। दोस्तों ये आपकी जानकारी के लिए एक बार आप जरूर पढ़ें। क्योंकि हम आगे बढ़ना चाहते हैं, आपको क्रॉस पर क्लिक करना है। हमारा रजिस्ट्रेशन हो चुका है, अब हम लॉगिन करेंगे। क्योंकि हम मोबाइल नंबर दे चुके हैं, पासवर्ड क्रिएट कर चुके हैं, तो हम लॉगिन की प्रक्रिया स्टार्ट करेंगे। आपने जो मोबाइल नंबर दिया था उसकी यहाँ पर एंट्री करनी है। जो आपने पासवर्ड बनाया था उस पासवर्ड की यहाँ पर एंट्री करनी है। ये जो कैप्चा कोड है उसके अनुसार आपको यहाँ पर रिजल्ट भरना है। ये सभी जानकारी भरने के बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है और आप अंदर एंटर कर चुके हैं यूपी फार्मेसी काउंसिल की वेबसाइट पर। प्रथम ऑप्शन आप देख सकते हैं request for pharmacist registration, pharmacist पंजीकरण हेतु अनुरोध, आपको यहां पर क्लिक करना है। अब आप देख पाएंगे apply for registration of pharmacist. Pharmacist के लिए जो आप अप्लाई कर रहे हैं उसके लिए आपको यहां पर क्लिक करना है।
आपसे पूछा जाएगा, आप नए पंजीकरण हेतु अनुरोध कर रहे हैं अथवा फार्मासिस्ट को अन्य काउंसिल से यूपीपीसी में स्थानांतरित हेतु अनुरोध कर रहे हैं। क्योंकि हम पहली बार अप्लाई कर रहे हैं तो आपको सेलेक्ट करना है न्यू रजिस्ट्रेशन, नया पंजीकरण, आपको ये सेलेक्ट करना है। आपको दिखाई देगा अपने स्क्रीन पर application form for pharmacist registration, pharmacist registration के लिए एप्लीकेशन फॉर्म। आप इस फॉर्म को डाउनलोड भी कर सकते हैं, अभी आपको डाउनलोड करके बताऊंगा। ये सभी जानकारी आपको भरनी है और नीचे मूव करना है। इसी तरीके से ये सभी जानकारी आपको भरनी है और नीचे मूव करना है। ये सभी भी जानकारी आपको भरनी है और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जानकारी भरने के बाद सेव एंड नेक्स्ट क्लिक करने के बाद ही आप अगली जानकारी भरने के लिए पात्र होंगे। सैंपल फॉर्म डाउनलोड करने के लिए जो आपको ये दिखाई दे रहा है दोस्तों सिंबल, आपको यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही ऐसा फॉर्म दिखेगा। मैं इसको थोड़ा बड़ा करके बता रहा हूं, आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं दोबारा या फिर प्रिंट भी ले सकते हैं। कुछ ऐसा दिखाई देगा, थोड़ा बड़ा करके देखते हैं। रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया के लिए दोस्तों आप इस फॉर्म को डाउनलोड करें, ये सभी जानकारी इकट्ठा करें और उसके बाद रजिस्ट्रेशन करते जाएं। और ये रहा नीचे वाला भाग उस फॉर्म का। तो दोस्तों इस तरीके से आप शुरुआत कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन की। इसके अलावा अगर आपको फार्मेसी से संबंधित विषयों पर इंपॉर्टेंट लेक्चर चाहिए दोस्तों, ये रहा लिंक आपके सामने, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक कर सकते हैं और ये वीडियो लेक्चर्स का आनंद ले सकते हैं। दोस्तों जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में रजिस्ट्रेशन की पूरी प्रक्रिया आपको समझाई जाएगी। आप चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। सुरक्षित रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।